नमस्कार दोस्तों दोस्तों देखा जाए बॉलीवुड के दो पुराने दिग्गज एक्टर आ गए हैं आमने सामने। एक का नाम है नसरुद्दीन शाह और दूसरे एक्टर हैं Nana Patekar. अभी हाल ही में हम लोगों ने देखा है ग़दर टू ने किस हिसाब से बॉक्स ऑफिस के Collection में तबाही मचाई है। इसको देखते हुए नसरुद्दीन शाह की जैसे मानो चल गई हो, क्योंकि नसरुद्दीन शाह ने ऐसा स्टेटमेंट दिया है जिसको सुनने के बाद जो सनी देओल के प्रशंसक हैं उनको ये बात हजम होने वाली नहीं है। दरअसल मैं बता दूं, नसरुद्दीन शाह ने अभी हाल ही में एक इंटरव्यू दिया था और इस इंटरव्यू के दौरान कहा था कि फिल्मों में उग्र राष्ट्रवाद का दिखाया जाना और इस तरीके का फिल्मों का पॉपुलर होना ये अच्छे संकेत नहीं है। उनका इशारा था ग़दर टू Movie को लेकर के और द केरला स्टोरी को लेकर के, खासकर the कश्मीर फाइल्स को लेकर के। दोस्तों अगर कोई Movie सच्ची घटना पर आधारित Movie बनती है तो बॉलीवुड के एक्टरों को क्यों जलन होने लगती है। दरअसल उनको तो इन मूवियों का सपोर्ट करना चाहिए और कहना चाहिए कि बॉलीवुड में सच्ची घटनाओं पर भी स्टोरी बने, लेकिन दोस्तों उनको इन मूवियों में उग्रवाद दिखने लगता है। आखिर ये राष्ट्र उग्रवाद खाली नसरुद्दीन शाह को ही क्यों दिखा और बॉलीवुड में किसी एक्टर को क्यों नहीं दिखा। और देखा जाए तो नसरुद्दीन शाह का मुंह तोड़ जवाब दिया है Nana Patekar ने दोस्तों, क्योंकि Nana Patekar की Movie रिलीज होने वाली है the vaccine वार और उसी Movie का वो आजकल प्रमोशन भी कर रहे हैं। इसी प्रमोशन के दौरान देखा जाए प्रेस मीडिया ने Nana Patekar से कुछ सवाल कर लिए और इसी सवालों के बीच उन्होंने नसरुद्दीन के उस सवाल के बारे में भी उनसे पूछ लिया जिसमें नसरुद्दीन शाह ने ग़दर टू और the Kerala story the Kashmir file movie को उग्र राष्ट्रवाद बता दिया था। इसके जवाब में Nana Patekar ने कहा कि मेरे अनुसार राष्ट्र के प्रति प्रेम दिखाना ही असली राष्ट्रवाद है और इसमें कोई बुरी बात नहीं है। देखा जाए दोस्तों Nana Patekar की इस बात को सुनने के बाद नसरुद्दीन शाह को हंड्रेड परसेंट लाल मिर्ची लग गई होगी, क्योंकि नसरुद्दीन शाह अगर इस टाइप की Movie के बारे में उग्रवाद, राष्ट्र उग्रवाद का इस्तेमाल करेंगे तो देश की जनता कैसे चुप बैठेगी, क्योंकि देश की जनता ने देखा जाए इस इन मूवियों को पॉपुलर बनाया था। और वैक्सीन वार के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री हैं और विवेक अग्निहोत्री ने देखा जाए the कश्मीर फाइल Movie भी बनाई थी। ऐसे में विवेक अग्निहोत्री को भी मुंह तोड़ जवाब दिया है नसरुद्दीन शाह के बारे में। वैसे दोस्तों आपका क्या कहना है नसरुद्दीन शाह के बारे में, कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। हम आपके लिए ऐसी वीडियो बनाते रहेंगे। मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।